तो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक नई एक्साइटिंग वीडियो में। आज के वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं boat rockerz 335 के साथ boat rockerz 265 V2 को। तो guys let's start the video. तो गाइस यहाँ पे कंपैरिजन स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगा कि ये वीडियो जो है काफ़ी डिमांडेड वीडियो है, आप सबने मांगा था क्योंकि यार यहाँ पे जो boat rockerz 335 है ये थोड़ा डिस्काउंट में चल रहे थे फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में। तो गाइस इसे मैंने भी बाई किया है। अभी पहले जो मैंने बाई किया था उसको मैंने सेल आउट कर दिया था, तो गाइस इसको जो है मैंने फिर से बाई किया है। और गाइस ये कंपेरिजन मैं आपके लिए जो है स्पेशली लेके आ रहा हूँ यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरे पास आ गया 335। चलिए जल्दी से कंपैरिजन स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैं कंपैरिजन में स्टार्ट करना चाहूँगा बिल्ड क्वालिटी से। तो गाइस यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ तो गाइस यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। जैसे कि आपको मैंने वन प्लस के साथ जो अपना इसका two sixty five V two का कंपैरिजन किया था उसमें आपको बताया था कि प्राइस डिफरेंस की वजह से काफ़ी ज़्यादा बिल्ड क्वालिटी में जो है डिफरेंस आ जाता है। वही सेम बात मैं यहाँ पर भी कहना चाहूँगा, प्राइस डिफरेंस दोनों में काफ़ी ज़्यादा है। विदाउट डिस्काउंट अभी आप जाकर दे सकते हैं, दो हज़ार रुपये का मिल रहा है 335। तो गाइज़ यहाँ पे प्राइस डिफरेंस की वजह से बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा जो है बहुत ही प्रीमियम हो जाता है यहाँ पे 335 में। 335 में आपको जो यहाँ पे कंट्रोल मॉड्यूल देखने को मिलता है ये फुल्ली मेटल कंट्रोल मॉड्यूल है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मेटल काफ़ी अच्छे क्वालिटी का मेटल है। साथ ही साथ इसमें जो कलर दिया हुआ है काफ़ी बढ़िया लगता है, काफ़ी प्रीमियम फील देता है हाथ में और साथ ही साथ अपने गले में। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट साइड में आपको एक मल्टीपर्पज़ बटन देखने को मिलता है, जिससे जो है आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं, प्ले पॉज कर सकते हैं सॉन्ग को, और दोस्तों अपने असिस्टेंट को यहीं से ट्रिगर कर सकते हैं। और गाइस इसी के तरफ इसी साइड में आपको यहाँ पे पीछे की तरफ जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मिलता है वॉल्यूम रॉकर्स। अब ये वॉल्यूम रॉकर्स जो है आपको प्रीवियस नेक्स्ट करने के भी काम आते हैं और साथ ही साथ जो है यहाँ पे वॉल्यूम तो कंट्रोल होता ही है। और अगर मैं बात करूँ इस मल्टीपर्पज़ बटन की तो गाइस इसी मल्टीपर्पज़ बटन से जो है आप अपने डुअल पेयरिंग फीचर को ऑन कर सकते हैं। अगर वहीं पे मैं बात करूँ बिल्ड क्वालिटी 265 V2 की तो गाइस यहाँ पे मैंने आपको काफ़ी सारे कंपैरिजन में ऑलरेडी बता दिया है, फिर भी बता देता हूँ। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है। दोस्तों यहाँ पे मेरे पिछले दो वीडियो से मैं बताता आ रहा हूँ कि यहाँ पे दोस्तों प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी मिलती है। हालांकि दोस्तों फिर भी जो है लोगों के क्वेश्चंस आते हैं कमेंट्स में कि भाई बताओ कि इसमें प्लास्टिक है या मेटल है। तो गाइस आप लोग ने जो आप लोग आप लोग ने जो है जो अमेज़न पे पढ़ा हुआ है कि ये एक मेटल डिज़ाइन है, नहीं बिल्कुल भी एक ये मेटल बॉडी नहीं है। यहाँ पे ये जो कंट्रोल मॉड्यूल है ये प्लास्टिक का ही बना हुआ है, पूरा प्लास्टिक का बना हुआ है। सिर्फ इन लोगों ने ये ट्राई किया है कि यहाँ पे थोड़ा सा प्लास्टिक को जो है फिनिशिंग दिया जाए मेटल जैसा, ताकि थोड़ा सा मेटल जैसा देखने में लगे। और अगर मैं बात करूँ मेटल की तो गाइज यहाँ पे जो है इनके ईयरबड्स 265 V2 के जो ईयरबड्स हैं वो मेटल के बने हुए हैं, यहाँ पे मेटल के हाउसिंग के साथ आते हैं, वो भी फुल्ली मेटल नहीं है, यहाँ पे हाफ मेटल है, बाहर के तरफ जो है यहाँ पे ये, ये मेटल का बना हुआ है और जो अंदर के तरफ का पार्ट है वो प्लास्टिक का बना हुआ है। तो गाइज़ यहाँ पे जो है ये जो है इसमें हल्का सा मेटल यूज़ किया गया है, वो भी बर्ड्स में। तो गाइज़ यहाँ पे जो है बिल्ड क्वालिटी में मुझे ज़्यादा अच्छा लगा है 335, क्योंकि यार यहाँ पे जो इसका नेक बैंड भी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी का लगा है, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट लगा है और काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल भी है, जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी सॉफ्ट है, बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम फील देता है ये सिलिकॉन। अगर मैं कंपेयर करता हूँ इसको 265 V2 के साथ, तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो सिलिकॉन बैंड है यहाँ पे, हालांकि दोस्तों देखने में तो सेम ही लग रहे हैं, बट गाइज़ जैसे कि मैं आपको पहले भी बताया था कि दोस्तों जो सबसे लाइट वर्जन वाला चीज़ होता है उसका सबसे प्राइस जो है ज़्यादा होता है। उसी तरह जो है अपना 335 जो है थोड़ा लाइट है, थोड़ा लाइट मटीरियल्स यूज़ किए गए हैं इसी इस पे, इसी कारण से जो है इसका प्राइस हल्का सा ज़्यादा है और बिल्ड क्वालिटी में भी ये थोड़ा आगे निकल जाता है। ओवरऑल अगर मैं दोनों को भी बिल्ड क्वालिटी को रेटिंग देना चाहूँ तो गाइज यहाँ पे जो है अपना सिंपल विनर निकल करके आता है boat rockerz 335, क्योंकि यार यहाँ पे बहुत ही प्रीमियम फीलिंग देता है। साथ ही साथ यहाँ पे मटीरियल्स काफ़ी अच्छे यूज़ किए गए हैं, मेटल आपको मॉड्यूल देखने को मिलता है, कंट्रोल मॉड्यूल, और साथ ही साथ इसमें वायर्स भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं। बड्स में भी आपको मेटल देखने को मिलता है और दोनों के भी बड्स में आपको यहाँ पे मैग्नेट्स देखने को मिल जाते हैं। तो गाइज यहाँ पे जो है मुझे सबसे अच्छी बिल्ड क्वालिटी लगी है 335 की। 335 को मैं बिल्ड क्वालिटी में देना चाहूँगा 8.5 आउट ऑफ 10 और वहीं पे मैं अपना 265 V2 को देना चाहूँगा सिक्स आउट ऑफ टेन, क्योंकि यार यहाँ पे थोड़ा सा और अच्छा हो सकता था। हालांकि दोस्तों इस प्राइस पॉइंट में बोट के और भी नेक बैंड्स आते हैं जिसमें आपको मेटल बॉडी देखने को मिलता है। तो गाइस आगे बढ़ते हैं कनेक्टिविटी के साथ। कनेक्टिविटी में दोनों में भी हमें ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिलता है। दोनों में भी आप 10 मीटर्स के रेंज तक आगे जा सकते हैं। 10 मीटर्स का आपको यहाँ पे दोनों में भी रेंज देखने को मिलता है। दोनों में भी आपको यहाँ पे डुअल पेयरिंग का फीचर देखने को मिल जाता है। और अगर मैं बात करूँ दोनों को भी फर्स्ट पेयरिंग या फिर कनेक्टिंग की फ़ोन के साथ, तो गाइज यहाँ पे बाजी मार जाता है 265 V2, क्योंकि हमें यहाँ पे देखने को मिलता है मैग्नेटिक कंट्रोल्स। यहाँ पे आपको मैग्नेटिक ऑन ऑफ हो जाता है। जैसे ही आप इस मैग्नेट्स को चिपका देते हैं आपका फ़ोन जो है डिस्कनेक्ट हो जाता है। जैसे ही आप अपने मैग्नेट्स को जो है ओपन कर देते हैं वैसे आपका फ़ोन के साथ नेक बैंड जो है वो कनेक्ट हो जाता है। और वहीं पर अगर मैं बात करूँ 335 की, तो गाइज़ यहाँ पे जो है आपको बटन टैप करके रखना है। राइट साइड में जो मल्टीपर्पज़ बटन है उसको टैप करके रखना है ताकि जो आपका नेक बैंड पेयरिंग मोड पे आ जाए और आपके फ़ोन के साथ कनेक्ट होए। तो गाइज़ ऐसा जो है कनेक्टिविटी में थोड़ा सा डिफरेंस है। तो गाइज़ यहाँ पे जो है प्राइस पॉइंट में मेरे को समझ में नहीं आया कि इसमें ये इतना डिफरेंस देने की ज़रूरत क्या थी, क्योंकि दोस्तों इनको जो है 265 V2 बेचना था, शायद से इन लोग ने इसी कारण से ये फीचर यहाँ पे मिसिंग कर दिया है 335 में। हालांकि दोस्तों ये वाला फीचर यहाँ पे 335 में आ जाता तो काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर नेक बैंड बन जाता और गाइज यहाँ पे वन प्लस के नेक बैंड को काफ़ी अच्छा टक्कर भी देता है ये नेक बैंड। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे बैटरी लाइफ की तरफ। बैटरी लाइफ में भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है यहाँ पे। बैटरी की क्वांटिटी की अगर मैं बात करूँ तो गाइज यहाँ पे 335 में हमें देखने को मिलता है 150 फिफ्टी एम एच की बैटरी और वहीं पे 265 में देखने को मिलता है हमें यहाँ पे 200 mAh की बैटरी। तो गाइज़ यहाँ पे 50 mAh ज़्यादा है 265 V2 में। तो गाइज़ यहाँ पे हल्का सा विनर आपको लग लग रहा होगा अभी कि बन रहा है 265 V2, but guys यहाँ पे कंपनी ने क्लेम किया हुआ है कि यहाँ पे जो है 335 जो है यहाँ पे 30 घंटे का आपको बैटरी बैकअप दे सकता है, ऐसा इन्होंने क्लेम किया हुआ है अमेज़ॉन पे और अपने वेबसाइट पे। तो गाइज़ ये जो इन्होंने क्लेम किया है ये मैंने टेस्टिंग करके भी देखा है प्रीवियसली। अगर आपको इसका डिटेल बैटरी टेस्ट चाहिए तो गाइज़ आप यहाँ पे आई बटन पे जाकर जो है देख सकते हैं। मैंने इसका डिटेल बैटरी टेस्ट किया था जिसमें ये नेक बैंड जो है दो दिन तक फुल चल गया था आराम से, तगड़े यूज़ करने के बाद भी 30 घंटे का बैटरी बैकअप आपको इसमें आराम से मिल जाता है। अब गाइस आगे बने रहिए, आपको मैं बता दूंगा कि क्यों ये पॉसिबल हो पाया है इस नेक बैंड में और क्यों ये पॉसिबल नहीं हो पाया है 265 V2 में। तो गाइस यहाँ पे जो है बैटरी लाइफ आपने सुन ली, काफ़ी बढ़िया है इसमें 335 V2 में। वहीं पर अगर मैं बात कर लूँ 265 V2 की बैटरी लाइफ की तो गाइस यहाँ पे मुझे अठारह से सत्रह से अठारह घंटे का मुझे यहाँ पे बैटरी बैकअप देखने को मिला है। मैंने पिछले कंपैरिजन्स में भी आपको बताया था कि इसमें जो है सत्रह से अठारह घंटे का आराम से बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है। काफ़ी अच्छी भी बैटरी बैकअप देखने को मिलती है यहाँ पे। अगर मैं प्राइस को कंसिडर करूँ इसके तो गाइस अठारह घंटे की बैटरी लाइफ यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये में तो कोई भी नेक बैंड आपको प्रोवाइड नहीं कर रहा। चार्जिंग की अगर बात कर ले तो गाइस यहाँ पे दोनों में भी हमें USB type C port देखने को मिलता है। यूएसबी टाइप सी पोर्ट के साथ ही दोनों कंपनी ये क्लेम करती है कि आपको 10 मिनट में जो है 10 घंटे का बैटरी बैकअप देखने को मिलने वाला है। और गाइज ये जो क्लेम है दोनों भी नेक बैंड्स में काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करते हैं। 10 मिनट में अगर आप दोनों को भी नेक बैंड को भी चार्ज करते हैं तो आपको आराम से 10 घंटे का प्लेबैक देखने को मिल जाएगा दोनों भी नेक बैंड्स में। और गाइज आपको इन दोनों नेक बैंड को जो है चार्ज करना है 5 वॉट के चार्जर से, क्योंकि यहाँ पे बोट ने जो है रिकमेंड किया हुआ है इनके मैनुअल में और साथ ही साथ इनके वेबसाइट पे भी जो है इन्होंने रिकमेंड किया हुआ है कि आपको जो है इन नेक बैंड्स को 5 वॉट के चार्जर से ही चार्ज करना है। तो गाइज़ यहाँ पे इसको 10 मिनट पे जो है 10 घंटे का बैटरी बैकअप मिल जाता है। 10 मिनट में चार्ज करने पे 10 घंटे का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। और साथ ही साथ अगर मैं फुल चार्जिंग की बात करूँ, फुल चार्ज करने में कितना टाइम लगता है, तो गाइज़ यहाँ पे दोनों को भी फुल चार्ज करने में एक घंटा आराम से लग जाता है। यहाँ पे जो है थोड़ा फास्ट चार्जिंग बोला गया है इनकी तरफ से, हालांकि दोस्तों फास्ट चार्जिंग में भी दोनों जो है एक घंटा का एक घंटे का टाइम जो है ले लेते हैं यहाँ पे फुल चार्ज होने में। तो गाइज़ यहाँ पे अगर मैं स्पेशल फीचर्स या फिर मैं कोडेक की बात करूँ तो गाइज़ यहाँ पे दोनों में काफ़ी बढ़िया डिफरेंस आ जाता है। अब गाइज़ दोस्तों आपको मैं ये बताने वाला हूँ कि क्यों मैं यहाँ पे बोल रहा था कि यहाँ पे वन फिफ्टी एम एच का बैटरी होने के बावजूद भी 335 में जो है तीस घंटे का हमें यहाँ पे बैटरी बैकअप क्लेम कर रही है कंपनी। और दोस्तों यहाँ पे तीस घंटे का बैटरी बैकअप मिल भी रहा है, क्योंकि यार यहाँ पे जो इन्होंने चिपसेट यूज़ किया गया है इस नेक बैंड के अंदर वो एक क्वालकॉम का चिपसेट है, जिसमें आपको एनेबल्ड मिल जाता है एप्टेक्स एच डी, एप्टेक्स मिल जाता है आपको, एस बी सी मिल जाता है, ए ए सी मिल जाता है। तो गाइज़ यहाँ पे आपको सारे कोडेक्स देखने को मिल जाते हैं, सिर्फ और सिर्फ एलडैक आपको देखने को नहीं मिलता है, जो कि आपको 2000 के प्राइस रेंज में सिर्फ ओप्पो एनको एम थर्टी वन में देखने को मिलता है। तो गाइज़ यहाँ पे जो ये नेक बैंड है इसी कारण से जो है वन फिफ्टी एम एच का बैटरी होने के बावजूद भी जो है थर्टी आवर्स का प्लेबैक टाइम निकाल पा रहा है यहाँ पे। तो गाइज़ यहाँ पे यही जो कारण है कि यहाँ पे 265 V2 जो है बैटरी बैकअप इतना ज़्यादा नहीं निकाल पा रहा, क्योंकि यहाँ पे बैटरी जो क्वांटिटी है वो ज़्यादा होने के बावजूद भी यहाँ पे जो बैटरी बैकअप नहीं निकाल पा रहा वो है कि यहाँ पे कोई भी स्पेशल चिपसेट यूज़ नहीं किया गया है। साथ ही साथ जो है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। तो गाइज़ ये जो फीचर्स है ये थोड़ी ज़्यादा बैटरी लेता है और गाइज़ यहाँ पे इसको ऑप्टिमाइज़ नहीं किया गया है, इस बैटरी को जो है कोई भी चिपसेट के साथ जो है यहाँ पे ऑप्टिमाइज़ नहीं किया गया है, इसी कारण से जो है इसमें आपको उतनी बैटरी बैकअप देखने को नहीं मिलती। और साथ ही साथ जो है कॉस्ट कटिंग भी तो करना है यार ब्रांड को, तो गाइज यहाँ पे जो है इसीलिए बैटरी बैकअप और two sixty five V two में जो है इतना कम है। और अगर हम कोडेक की बात कर लेते हैं तो गाइज यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया इसमें एप्टेक्स एच डी का एप्टेक्स एच डी तक का आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, एप्टेक्स एच डी, एप्टेक्स एस बी सी और ए ए सी भी मिलता है। और वहीं पर अगर मैं बात करूँ two sixty five V two की, तो दोस्तों यहाँ पे सिर्फ आपको जो है एस बी सी कोडेक का ही सपोर्ट देखने को मिलता है। यहाँ पे दोस्तों पंद्रह सौ रुपये में और थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग कर दिया है इन लोगों ने, यहाँ पे आपको ए ए सी दे देना चाहिए था बोट को, बट गाइज यहाँ पे जो है इन्होंने एस बी सी का ही कोडेक सिर्फ दिया हुआ है। तो गाइज आगे बढ़ते हैं यहाँ पे साउंड क्वालिटी की तरफ। साउंड क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ तो गाइज यहाँ पे जो है कोडेक्स की बात हमने अभी की, साउंड क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस कर जाता है, काफ़ी ज़्यादा डिफर कर जाता है दोनों का भी साउंड जो है। यहाँ पे एप्टेक्स एच डी होने के कारण से जो है यहाँ पे काफ़ी बढ़िया साउंड क्वालिटी निकल कर के आता है, काफ़ी बूमी बेस, काफ़ी अच्छी क्लैरिटी, काफ़ी अच्छा अकॉस्टिक्स और ही बहुत ही बड़ा हाई, बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पे हाइज, मिड्स एंड लोज देखने को मिल जाते हैं। क्लैरिटी भी काफ़ी तगड़ी देखने को मिलती है। अगर आप नेटफ्लिक्स वगैरह देखते हैं तो गाइज यहाँ पे आपको छोटे छोटे डायलॉग्स काफ़ी क्लियरली सुनाई देंगे और काफ़ी लाउड सुनाई देंगे। तो गाइज यहाँ पे जो है अगर आप एक मूवी देखने वाले बंदे हैं, काफ़ी ज़्यादा बिंज वॉच करने वाले हैं, तो गाइज यहाँ पे ये नेक बैंड आपके लिए परफेक्ट रहेगा। काफ़ी बढ़िया साउंड क्वालिटी है, क्योंकि यार यहाँ पे एप्टेक्स एच डी देखने को मिलता है। एप्टेक्स एच डी जो है वो काफ़ी बढ़िया काम करता है। और गाइज अगर आपके पास क्वालकॉम का जो प्रोसेसर वाला फ़ोन है तो गाइज़ आप इस नेक बैंड को जैसे ही अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करेंगे तो गाइज़ आपको नीचे जो है नोटिफिकेशन आ जाएगा लिख करके कि you are now connected to Qualcomm aptX HD. तो गाइज़ उसी कारण से जो है यहाँ पे काफ़ी बढ़िया क्वालिटी देखने को मिलती है साउंड में। वहीं पे अगर मैं इसको कंपेयर करूँ boAt Rockerz 265 V2 के साथ, तो गाइज़ यहाँ पे जो है boAt Rockerz 265 अगर इसके कंपैरिजन में बात करते हैं तो गाइज़ ये कहीं पे भी खड़ा नहीं हो पाएगा इसके आजू बाजू, क्योंकि यार यहाँ पे इसमें सिर्फ और सिर्फ SBC का कोडैक देखने को मिलता है। हालांकि दोस्तों इसमें भी आपको अच्छा खासा बेस मिलता है, बट गाइज इसको आप कंपेयर बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा बेस आपको देखने को मिलता है 335 में, काफ़ी बूमी बेस है। यहाँ पे 265 में भी आपको अच्छी बेस देखने को मिलती है, बट गाइस ये बिल्कुल भी कंपेरेबल नहीं है 335 के साथ। 335 अगर मैं आपको बताना चाहूँ 335 यहाँ पे आता है और 265 V2 उसके आधे में आता है। तो गाइज़ यहाँ पे जो है इसी कारण से जो है 265 V2 का बेस उतना अच्छा नहीं है अगर हम कंपेयर करते हैं 335 के साथ। हालांकि दोस्तों बेस हमें इसमें भी देखने को मिलता है, इसमें आपको डेडिकेटेड बेस मोड भी दिया गया है, साथ ही साथ आपको इसमें हाइज, मिड्स एंड लोज और अकोस्टिक्स भी काफ़ी बढ़िया मिलते हैं। हल्का सा क्लैरिटी कम मिलता है क्योंकि यार इसमें कोडैक्स भी कम देखने को मिलते हैं। तो गाइस साउंड क्वालिटी ओवरऑल मैं यहाँ पे रेटिंग देना चाहूँगा 335 को, यहाँ पे मैं रेटिंग देना चाहूँगा 9 out of 10, as much as 9 out of 10, क्योंकि यार काफ़ी बढ़िया साउंड क्वालिटी है। और गाइज यहाँ पे मैं 265 V2 को देना चाहूँगा यहाँ पे 7 आउट ऑफ 10 अगर मैं इसे कंपेयर करता हूँ 335 के साथ, तो गाइज यहाँ पे 7 आउट ऑफ 10 मैं देना चाहूँगा यहाँ पे 265 V2 को। आगे बढ़ते हैं लेटेंसी के साथ, दोनों में भी हमें यहाँ पे काफ़ी बढ़िया लेटेंसी देखने को मिलता है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे बोट ने क्लेम किया है कि 335 में जो है आपको हाँ, लो लेटेंसी देखने को मिलता है, लो लेटेंसी पहले से ही दिया गया है। हालांकि दोस्तों उतना ज़्यादा डिफरेंस महसूस नहीं हुआ दोनों के भी लेटेंसी में, क्योंकि यार थोड़ा सा यहाँ पे क्वालकॉम का प्रोसेसर दिया हुआ है, तो गाइज यहाँ पे थोड़ा सा हल्का सा लेटेंसी कम देखने को मिलता है, बट गाइज उतना आपको नोटिस नहीं होगा, दोनों में भी आपको सेम सेम ही लगेगा लेटेंसी। तो गाइज अगर आप एक काफ़ी ज़्यादा प्रो प्लेयर हैं तो दोस्तों दोनों में भी नेक बैंड आपको यहाँ पे रेकमेंड नहीं करूँगा। अगर आप एक प्रो प्लेयर हैं यहाँ पे नेक बैंड्स और TWS की तरफ बिल्कुल भी मत जाइएगा। बट अगर आप एक नॉर्मल वीडियो देखने वाले बंदे हैं, नॉर्मल बिंज वॉच करने वाले हैं और नॉर्मल हल्के फुल्के गेमिंग करने वाले बंदे हैं जो कि एक आधा दस मिनट पंद्रह मिनट के लिए गेमिंग कर लेते हैं, तो गाइस दोनों भी नेक बैंड में से आप कोई भी नेक बैंड बाय कर सकते हैं।
तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अभी वेयर किया हुआ है 335 boAt Rockerz 335। और गाइस ये जो आप अभी आवाज़ सुन रहे हैं ये रिकॉर्ड हो रहा है boAt Rockerz 335 के माइक्रोफोन से। तो गाइस इसमें हमें CVC noise cancellation देखने को मिलता है, जो कि आपका सराउंड साउंड जो है वो नॉइस कैंसिल कर देता है, सराउंड का जो नॉइस है वो कैंसिल कर देता है। तो गाइस यहाँ पे इसकी माइक्रोफोन की क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया इसी कारण से देखने को मिलता है। अगर आप एक काफ़ी ज़्यादा बिजी एरिया में काम करते हैं या फिर आप अपने नेक बैंड्स को अगर आप ज़्यादा काफ़ी बिजी एरिया में वर्क करते हैं तो गाइज आपको यही वाला नेक बैंड बाय करना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको क्वालकॉम का CVC टेक्नोलॉजी देखने को मिलता है। तो गाइस अब अभी जो आवाज़ सुन रहे हैं ये रिकॉर्ड हो रहा है boAt Rockerz 265 V2 से। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसमें वेयर किया हुआ है। इसमें आपको किसी भी प्रकार का जो है नॉइस कैंसिलेशन देखने को नहीं मिलता है। किसी भी प्रकार का आपको जो है यहाँ पे कोई भी क्वालकॉम का नॉइस कैंसिलेशन देखने को नहीं मिलता है। तो गाइस यहाँ पे आप इसको सुनकर जो है जज कर सकते हैं कि आपको इसका माइक्रोफोन की क्वालिटी मिलने वाली है। और गाइस इसको मैं अगर कंपेयर करूँ 335 के साथ तो गाइस यहाँ पे मुझे ज्यादा अच्छा लगा है 335 का माइक्रोफोन, क्योंकि यार यहाँ पे आप लोग को जो है क्वालकॉम का सीवीसी टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाता है। और गाइस यहाँ पे इसका माइक की क्वालिटी जो है वो 1500 रुपए के हिसाब से अच्छा है, बट उतना भी खास नहीं यहाँ पे माइक्रोफोन देखने को मिलता।
तो गाइज़ अगर मैं इस कंपैरिजन को कंक्लूड करना चाहूँ तो गाइज़ यहाँ पे अगर आपको काफ़ी अच्छा साउंड क्वालिटी चाहिए, एचडी क्वालिटी का साउंड क्वालिटी चाहिए, और दोस्तों यहाँ पे एचडी क्वालिटी का मतलब ये है कि आपका फ़ोन जो है वो भी सपोर्ट करना चाहिए एप्टेक्स एचडी। इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने बोल दिया कि 335 में आपको एप्टेक्स एचडी देखने को मिलता है तो गाइस आप इसी को बाई कर लें। आपके फ़ोन में भी जो है एप्टेक्स एचडी सपोर्ट होना चाहिए, जिसके मदद से जो है आपका ये एप्टेक्स एचडी वर्क करेगा। मेरे यहाँ पे मेरे पास है पोको एफ वन, इसमें एप्टेक्स एचडी सपोर्ट करता है, इसीलिए जो है ये यहाँ पे अच्छा खासा इतना साउंड क्वालिटी दे देता है। तो गाइज़ यहाँ पे अगर आपको काफ़ी अच्छा साउंड क्वालिटी चाहिए तो गाइज़ यहाँ पे आपको सिंपली जाना चाहिए 335 के साथ। अगर आपको कोई भी फैंसी फीचर्स नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ आपको बिंज वॉच करना है अच्छे साउंड क्वालिटी के साथ, अच्छी बैटरी लाइफ के साथ, तो आप सीधे सीधे जाइए 335 के साथ। और अगर आपके, आपका बजट है 1500 रुपये का और आपको ज़्यादा फीचर्स चाहिए, आपको वन प्लस के नेकबैंड के जैसा आपको फीचर्स चाहिए और गाइज आपको बैलेंस्ड साउंड क्वालिटी चाहिए, तो गाइज आप जो है यहाँ पे जा सकते हैं 265 V2 के साथ। आपको यहाँ पे बैलेंस्ड साउंड देखने को मिलेगा। और अगर आप बेस मोड ऑन कर लेते हैं इसका तो गाइज आपको यहाँ पे अच्छा खासा एवरेज सा बेस भी इसमें देखने को मिल जाएगा। तो गाइज इतना ही था मेरा कंपैरिजन। अगर आपको ये कंपैरिजन अच्छा लगा है तो गाइज नीचे लाइक बटन दबाइए और गाइज दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि यार ये जो कंपैरिजन है इनको बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगते हैं। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।